फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब बहुत अच्छे से होंगे और अच्छे अच्छे कामों में बिज़ी होंगे। तो फ्रेंड्स, कल हमने आपको एक वीडियो में ऐलोवेरा जूस कैसे रेडी करते हैं, घर पर फ्रेश ऐलोवेरा जूस कैसे बनाएं, इसके बारे में जानकारी दी थी। आज की वीडियो में हम आपको जानकारी देने जा रहे हैं कि ऐलोवेरा जूस कितनी क्वांटिटी में और कैसे लेना चाहिए कि आपको यह कड़वा ना लगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं। तो फ्रेंड्स, ये जो है ऐलोवेरा जूस है जो हमने एक जो है ग्लास के जार में हमने स्टोर करके रखा था कल। तो आपको क्या करना है, जब ऐलोवेरा जूस आप लेंगे तो आपको चाहिए ये दो टीस्पून है, ठीक है। ये हमने फ्रिज में स्टोर करके रखा था। तो आपको ध्यान रहे कि ऐसी आयुर्वेदिक जो भी हमारी नेचुरल चीज़ें होती है उसको हम ग्लास में ही रखें तो बेटर है। तो हमको इसके हम जो है दो टीस्पून लेंगे। अगर आप स्टार्ट कर रहे हैं तो स्टार्ट में आप दो टीस्पून ले सकते हैं या फिर आप दो से चार ले सकते हैं। हमको जो है ऐलोवेरा जूस की हैबिट है तो हम यहाँ पे जो है चार टीस्पून ऐलोवेरा जूस लेंगे। इसके अलावा फ्रेंड्स, अब क्या करना है आपको, हमने लिया है चार टीस्पून एलोवेरा का फ्रेश जूस। उसके अलावा अब हम इसमें हा वन कप यानी कि आधा ग्लास हम इसमें गुनगुना पानी ऐड करेंगे। आधा ग्लास ही करना है, इससे ज़्यादा हमको नहीं करना है। अब फ्रेंड्स, इसके कड़वेपन को दूर करने के लिए हमें इसमें एक चुटकी जो है सेंधा नमक ऐड करना है। उसके बाद में आप चाहें तो इसमें दो तीन बूंद आप नींबू के रस की भी डाल सकते हैं। ये कुछ इस तरह से दिखाई देगा। अब हम जानते हैं कि किसे स्कूल कितनी मात्रा में लेना चाहिए। अगर किसी का पेट ख़राब है तो फ्रेंड्स उस स्थिति में ऐलोवेरा जूस को आप दिन में दो बार खाने के बाद में ले सकते हैं। और अगर आप नॉर्मल लेना चाहते हैं डायबिटीज़ वगैरह के लिए तो आप दिन में तीन बार ऐलोवेरा जूस इस तरह से ही खाने के पहले लें। तो उम्मीद करते हैं जानकारी आपको पसंद आई होगी। हमारे चैनल के साथ बने रहने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो मिलते हैं अगली जानकारी के साथ, तब तक के लिए bye, thank you for watching.